नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे प्रकाशिक माध्यम किसे कहते हैं और माध्यम कितने होते हैं। तो प्रकाश जिन माध्यमों से होकर गुजरता है उसे प्रकाशिक माध्यम कहते हैं, यानी जिन जिन माध्यमों से प्रकाश गुजर जाए। फिर उसके बाद यह जो होते हैं तीन प्रकार से होते हैं, जिसमें पहला जो है पारदर्शक माध्यम। पारदर्शक यानी जिसके आर पार प्रकाश चला जाए, यानी अधिकांश भाग उस पार चला जाए, उसे पारदर्शक माध्यम कहते हैं, जैसे वायु, कांच आदि। उसी प्रकार पारभासक माध्यम। पारभासक माध्यम का मतलब कि जो प्रकाश है उस पार कुछ ही भाग जाए और सब जो है भाग यानी उस पार न जाए, आंशिक भाग ही जाए, उसे हम बोलते हैं पारभासक माध्यम। जैसे में अगर इस तरह से ना समझ में आए तो जैसे में क्या हो, दूषित जल हो तो इसके उस पार जो है प्रकाश बहुत कम मात्रा में जाएगा। फिर घिसा हुआ कांच हो तो उस पर यानी प्रकाश जो है बहुत कम मात्रा में। फिर तैली यानी कागज़ हो, बहुत ज़्यादा नहीं जाता है लेकिन कुछ मात्रा में चला जाता है और कुछ वापस ही रहता है, इसलिए इसे पारभासक माध्यम कहते हैं। तीसरा जो है, तीसरा माध्यम है अपारदर्शक माध्यम। अपारदर्शक का मतलब जिस माध्यम से प्रकाश जो होता है इसका कोई भी भाग नहीं गुजर पाता है, यानी वह उस पार जा ही नहीं पाता है, उसे हम अपारदर्शक माध्यम कहते हैं। जैसे दीवाल हो, दीवाल के उस प्रकार यानी उस पार प्रकाश को नहीं ले जाया जा सकता। लकड़ी हो गया, लोहा हो गया, तो इसे हम अपारदर्शक माध्यम कहते हैं।